Ladies कैसे कमर की चर्बी कम करे वो भी सिर्फ सात दिन में। हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि कैसे ladies अपनी कमर की चर्बी को घर में ही कुछ exercise करके कम कर सकती है। आजकल ज्यादातर ladies कमर की चर्बी की वजह से परेशान रहती है और ये किसी को अच्छी नहीं लगती, क्योंकि इसकी वजह से ladies काफी सारी अपनी फेवरेट ड्रेसेस या फिर साड़ी नहीं पहन पाती है। कमर की लटकती चर्बी के काफी सारे कारण हो सकते हैं, जैसे कि खाने में ज्यादा calories लेना या फिर junk food ज्यादा खाने की वजह से ladies के पेट के साइड में चर्बी इकट्ठी हो जाती है, क्योंकि हम खाना तो खा लेते हैं लेकिन उसके साथ साथ physical work या exercise नहीं करते। इस fat को जिद्दी fat या love handles के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इसे कम करना काफी मुश्किल होता है। लेकिन दोस्तों, अब आपको चिंता करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं, क्योंकि आज हम आपको ऐसी छह exercise बताने वाले हैं जिसे ladies आराम से घर पर कर सकती है और इसके लिए आपको जिम जाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप ये exercise रोजाना करेंगे तो सिर्फ एक हफ्ते में ही आपकी कमर की चर्बी काफी कम हो जाएगी और इस आपको अपने शरीर में दिखने भी लगेगा। तो चलिए देखते हैं कि ये छह एक्सरसाइजेस कौन सी है। Number one, knee elbow crunch. ये काफी आसान exercise है जो कि आपके पेट और कमर की चर्बी पर काम करती है और उसे कम करने में मदद करती है। इसे करने से आपकी कमर पतली और फ्लेक्सिबल बनती है। अब देखते हैं कि इसे करना कैसे है। इसे करने के लिए पहले जमीन पर एक मैट बिछा ले और उस पर लेट जाइए। अब पहले आपको अपनी बॉडी को टेढ़ा करके एक तरफ को लेके आना है और अपना सारा वजन आपके एक हाथ के एल्बो पर होना चाहिए। अब आपको अपने बाहर वाले हाथ की कोनी को अंदर वाले पैर के घुटने से मिलाना है। इसके लिए आपको अपने घुटने को मोड़कर कोनी तक लेकर जाने की कोशिश करनी है और साथ में कोनी को भी आगे घुटनों तक लेकर आना है। ध्यान रहे कि इसे करते समय आपकी पूरी बॉडी बिल्कुल सीधी रहनी चाहिए और सिर्फ कोनी और घुटने ही मुड़ने चाहिए। शुरुआत में आप इसे दोनों तरफ से दस-दस बार करें और कुछ दिन बाद इसे बढ़ाकर पच्चीस-पच्चीस बार कर दें। इसे रोजाना करने से आपकी कमर की मसल्स काफी फ्लेक्सिबल हो जाएगी, जिससे fat भी कम होगा। Number two, head to toe tapping. ये भी काफी आसान exercise है, लेकिन अक्सर लोग इस exercise को इग्नोर कर देते हैं, लेकिन ये काफी असरदार है और ये कमर के साथ-साथ पेट की कोर मसल पर भी एक साथ काम करती है और fat कम करने में मदद करती है। अब देखते हैं कि इसे करना कैसे है। इसे करने के लिए पहले जमीन पर मैट बिछाकर सीधे लेट जाए और अपने दोनों घुटनों को मोड़कर पैरों को जमीन पर रखें। अब आपको अपनी अपर बॉडी को थोड़ा ऊपर उठाना है और अपने साइड से दोनों हाथों से अपने दोनों पैरों की एड़ियों को छूने की कोशिश करनी है। ध्यान रहे कि ऐसा करते समय आपको अपनी बॉडी का वजन अपनी नेक पर नहीं लाना, बल्कि अपने पेट की कोर मसल पर लाने की कोशिश करनी है और आपकी कमर बिल्कुल सीधी रहनी चाहिए। इस exercise को शुरू में दस बार करें और बाद में बढ़ाकर पच्चीस बार करें और इसे आपको दिन में तीन बार करना है। Number three, side body strech.
दोस्तों, ये exercise भी Side fat को कम करने के लिए काफी असरदार है। इस exercise से आपकी कमर के साथ साथ पूरी बॉडी भी स्ट्रेच होती है, जिससे बॉडी में फ्लेक्सिबिलिटी आती है और Side fat कम होता है। अब देखते हैं कि इसे करना कैसे है। इसे करने के लिए पहले सीधे खड़े हो जाए। अब अपने पैरों को थोड़ा खोल ले। अब अपने एक हाथ को अपनी कमर पर रख ले और अपने दूसरे हाथ को सिर के ऊपर उठाते हुए अपनी कमर को दूसरी तरफ बेंड करें जितनी आप कर सकते हो, और आपको इस पोजीशन में 5 सेकंड तक रहना है। ध्यान रहे कि exercise करते समय आपको अपने पेट की कोर मसल्स को बिल्कुल टाइट रखना है और आपके कंधे भी मुड़ने नहीं चाहिए। इस exercise से आपकी पूरी बॉडी स्ट्रेच होगी। इस exercise को आपको दोनों तरफ से 10-10 बार करना है और इसके बाद आप इसे बढ़ाकर 25-25 बार कर सकते हैं। नंबर 4, Superman exercise. दोस्तों, ये भी काफी आसान exercise है जिसे आप घर पर ही कर सकते हैं। ये exercise आपकी कमर के साथ साथ आपकी बैक मसल्स पर भी काम करती है और उसे पतला और फ्लेक्सिबल बनाती है। अब देखते हैं कि इसे करना कैसे है। इसे करने के लिए सबसे पहले जमीन पर एक मैट बिछाकर उल्टा लेट जाएं। उसके बाद अपने दोनों हाथों को आगे की तरफ सीधा रख ले। अब आपको अपने दोनों हाथों और दोनों पैरों को एक साथ ऊपर की तरफ उठाना है, जैसे कि सुपरमैन हवा में उड़ते हुए करता है, वैसे ही आपको जमीन पर लेटे लेटे करना है। ऐसे करते हुए आपकी बैक की मसल्स कंप्रेस होगी और साइड की मसल्स पर भी इसका असर पड़ेगा। आपको इस पोजीशन में 5 सेकंड तक रहना है। इसके बाद वापस नॉर्मल लेट जाए। इस exercise को आप 10 बार कर सकते हैं और इसे आपको दिन में 3 बार करना है। ये काफी इफेक्टिव exercise है। Number 5, Bicycle Crunches. दोस्तों, ये भी एक काफी आसान और असरदार exercise है जिसे आप घर पर ही आसानी से बिना किसी इक्विपमेंट के कर सकते हैं और इस exercise का असर आपके पेट और साइड की चर्बी पर पड़ता है, जिससे आपकी कमर का fat कम हो जाता है। अब देखते हैं कि इसे करना कैसे है। इसे करने के लिए पहले आप जमीन पर एक मैट बिछा ले और उस पर लेट जाए। उसके बाद अपने दोनों घुटनों को ऊपर की तरफ मोड़ते हुए हवा में साइकिल चलानी है। साथ ही आपको अपने दोनों हाथों को मोड़कर गर्दन के पीछे रखना है और साइकिल चलाने के साथ साथ आपको अपने दोनों एल्बो को बारी बारी से घुटने की तरफ लेकर जाना है। आपको ये ध्यान रखना है कि इस exercise को करते समय आपके पेट की कोर मसल्स बिल्कुल टाइट होनी चाहिए। शुरू में आपको इसे 20 बार करना है और धीरे धीरे आप इसे बढ़ा भी सकते हैं। ये exercise आपकी साइड की मसल्स को टोन करेगी, उसकी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाएगी और आपकी साइड की चर्बी को कम करेगी। Number 6, Walking planks. दोस्तों, ये भी काफी आसान और असरदार exercise है जिसे आप घर पर आसानी से कर सकते हैं। इसके लिए आपको किसी इक्विपमेंट की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब देखते हैं कि इसे करना कैसे है। इसे करने के लिए पहले आप पुशअप वाली पोजीशन में आ जाएं और उसके बाद अपने एक हाथ की कोहनी को मोड़कर प्लैंक वाली पोजीशन ले लें और इसके बाद फिर से पुशअप्स वाली पोजीशन में आ जाएं। ऐसा आपको बहुत जल्दी जल्दी करना है। एक तरफ से ऐसा करने के बाद फिर दूसरे हाथ में भी ऐसे ही करें। शुरुआत में आप इसे 10 बार करें और बाद में इसे बढ़ाकर 25 बार कर दें। शुरुआत में आपको ये करने में मुश्किल लग सकती है, लेकिन 1-2 दिन करने के बाद आप इसे आसानी से कर पाएंगे।
इससे आपकी साइड और बैक की मसल्स पर असर पड़ता है और आपकी मसल्स टोन होती है और आपके साइड का फैट कम हो जाता है। तो दोस्तों, ये थी वो छह एक्सरसाइज जिसे अगर आप रोजाना करते हैं तो आपकी कमर की चर्बी काफी कम हो जाएगी और आप अपनी फेवरेट ड्रेसेस को फिर से पहन पाएंगे। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप इन एक्सरसाइजेस को रोज करेंगे और इससे जरूर फायदा पाएंगे। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट करके जरूर बताइए और साथ ही हमारे चैनल Gyani Ji Health को लाइक और सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस करना ना भूले ताकि आपको लगातार हमारे चैनल के अपडेट्स मिलते रहे। तब तक के लिए धन्यवाद।